N C B Mumbai के जोनल डायरेक्टर Sameer Wankhede अपनी तेज तरार इमेज को लेकर काफी लोकप्रिय हैं। ड्रग्स माफिया Sameer Wankhede के नाम से थर-थर कांपते हैं। यहां तक कि उन्हें mumbai का असली सिंघम भी कहा जाता है। समंदर में क्रूज पर चल रही रेव पार्टी से शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान समेत कई रसूखदारों को गिरफ्तार कर Sameer Wankhede एक बार फिर चर्चा में हैं। तो चलिए जानते हैं उस सिंघम के बारे में जो एक बार किसी केस की जांच में घुस जाते हैं तो कितना भी बड़ा सेलिब्रिटी, नेता क्यों ना हो, वो किसी की नहीं सुनते। दरअसल Sameer Wankhede दो हज़ार आठ बैच के I R S C N C E अधिकारी हैं। Ncb से पहले वो mumbai में ही रेवेन्यू इंटेलिजेंस के जॉइंट डायरेक्टर पद पर तैनात थे। Sameer Wankhede से ड्रग्स माफिया थर-थर कांपते हैं। वो पहले भी कई Drugs racket का भंडाफोड़ कर चुके हैं। Sameer Wankhede एन आई ए में एडिशनल एस पी और ए आई यू में डिप्टी कमिश्नर के पद पर भी रह चुके हैं। कस्टम ऑफिसर के तौर पर mumbai एयरपोर्ट पर पहली पोस्टिंग के बाद वो आंध्र प्रदेश और दिल्ली में भी काम कर चुके हैं। जानकारी के मुताबिक बीते दो सालों में Sameer Wankhede के नेतृत्व में उनकी टीम सत्रह हजार करोड़ रुपए के ड्रग्स को जब्त कर चुकी है। कस्टम ऑफिसर के तौर पर भी समीर के नाम कई कारनामे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक सीमा शुल्क विभाग में काम करते हुए Sameer Wankhede ने मशहूर हस्तियों को तब तक क्लियरेंस नहीं दिया जब तक उन्होंने विदेशी मुद्रा में खरीदे गए सामानों का खुलासा नहीं किया। समीर ने कस्टम में टैक्स न देने की वजह से दो हज़ार से ज्यादा हस्तियों के खिलाफ मामला भी दर्ज किया था। बॉलीवुड में भी Sameer Wankhede के नाम का डंका बजता है। साल दो हज़ार तेरह में वो तब सुर्खियों में आए थे जब सिंगर मीका सिंह को mumbai एयरपोर्ट पर विदेशी करेंसी के साथ पकड़ा था। समीर के ही नेतृत्व में उनकी टीम ने अनुराग कश्यप, विवेक ओबरॉय, रामगोपाल वर्मा सहित कई बॉलीवुड सेलेब्स के घर छापा मारा था। Sameer Wankhede की सख्ती का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि साल दो हज़ार ग्यारह में भारतीय क्रिकेट टीम द्वारा जीती गई सोने से बनी विश्व कप ट्रॉफी को भी उन्होंने कस्टम ड्यूटी चुकाने के बाद ही mumbai एयरपोर्ट पर रिलीज किया था। Sameer Wankhede राष्ट्रीय जांच एजेंसी में भी काम कर चुके हैं। आर्यन खान समेत पकड़े गए दस लोगों से भी Sameer Wankhede ही पूछताछ कर रहे हैं। Sameer Wankhede जिस सख्त मिजाज के अफसर हैं, उससे लगता है कि आर्यन खान की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। हमारी इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें TV nine Bharatvarsh.
Uttar Pradesh का हाल, पांच साल कितने कमाल।
यू पी किस पर राजी, क्या अखिलेश पलटेंगे बाजी?
किसान का चेहरा क्या सिर्फ चुनावी मोहरा?
ब्राह्मण शंख बजाएगा, किसको कुर्सी दिलाएगा?
ओवैसी का प्लान किसकी तरफ मुसलमान?
साल दो हज़ार बाईस के चुनाव का सबसे बड़ा मंच देखिए TV nine Bharatvarsh सत्ता सम्मेलन उत्तर प्रदेश, चार अक्टूबर सुबह आठ बजे से लगातार सिर्फ TV nine Bharatvarsh पर।
हमने की गलती फिर एक बार, कोरोना ने किया दोबारा प्रहार। मास्क, दो गज दूरी, करें अपनी सुरक्षा पूरी। कोरोना टीका हम सबको लगाना है, मिलकर साथ समझदारी से कोरोना को हराना है।